तो हेलो गाइस, आज और एक न्यू वीडियो देखने वाले हैं The Chanakya Dialogues channel से। Russia threats Ukraine with new intermediate-range ballistic missile, ये वीडियो देखने वाले हैं और ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जरूर जाके देखिएगा। तो वीडियो प्ले करते हैं।
अब ये दोनों फायर करे रशिया के ऊपर। वेपन देने के बाद इन लोगों ने बोला तुम फायर मत करना ज़ेलेंस्की, तुम अपने पास रखना बेटा, इसको चला मत देना। रूस ने मना कर रखा था कि बॉस आपस की लड़ाई है, तुम ये सब मत करना, नहीं कर लो, कर दिया, छह मार दिए उसने मिसाइल। ये अटैक हुआ है जिससे सब लोग हिल गए हैं और हिलने के बाद काफी र्यूमर्स फैलने लगे हैं कि कीव को बिल्कुल पार्किंग लॉट बना देगा पुतिन। ये देखिए ना, ऐसा होता है कि ये जमीन के नीचे होता है, जमीन के ऊपर होता है, इसके ऊपर पैर पड़ता है, तो इस तरीके से यहाँ पे ना तो pressure applied and boom. Armoured वाले उसको ठोक के पूरी बिल्डिंग गिरा देंगे, दुश्मन को मार देंगे, आर्टिलरी वाले बिल्कुल तबाह बर्बाद कर देंगे। लेकिन जमीन जब आपको पकड़नी है तो वो सिर्फ इन्फेंट्री वाला ही पकड़ सकता है। हजारों लाखों की तादाद में अमेरिका ने बोला है यूक्रेन को कि हम तुम्हें माइंस देंगे, तुम आगे पूरा एक कालीन की तरह बिछा दो कि जो भी रूसी फौजी आए उसका पैर पड़े वो उड़ जाए, उनको रोकने के लिए, उनके एडवांस को रोकने के लिए। कि जो ट्रंप कहता ना मैं 24 घंटे के अंदर लड़ाई खत्म कर दूँगा, ये लड़ाई फिर 24 घंटे के अंदर खत्म नहीं होगी, क्योंकि वो इतना गंद डाल के जाने वाला है बाइडेन। जब उनको ये लगा कि भाई डायरेक्टली अब बम गिरने वाला है कीव के ऊपर, ये लोग भाग खड़े हुए।
भाई इनकी लड़ाई तो खत्म ही नहीं हो रही है, रशिया तो बहुत लंबे चल रहा है इसकी लड़ाई।
अपने ही दोस्तों को बोला है कि यार तुम कैसे डरपोक हो, उसने बोला मिसाइल मार देंगे, तुम भाग गए। वो साइकोलॉजिकल गेम खेल रहा और तुम डर गए उससे। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues। कल शाम को दोस्तों खबर यह मिली कि रशिया ने यूक्रेन के ऊपर एक इंटरकॉन्टिनेंटल ballistic missile यानी कि एक आईसीबीएम फायर कर दिया। आईसीबीएम सबसे ज्यादा लंबी रेंज की मिसाइल होती है, दीज आर ballistic missiles, और ज्यादातर आईसीबीएम पे न्यूक्लियर वॉरहेड लगाया जाता है।
वो ओ भाई इतना बड़ा मिसाइल है।
जाहिर सी बात है, रशिया ने अगर आईसीबीएम फायर करी होगी या होती तो रशिया उसके ऊपर न्यूक्लियर वॉरहेड नहीं लगाता, कन्वेंशनल लगाता। ये एक अंडरस्टैंडिंग थी। लेकिन कल भी मैं यही सोच रहा था कि रूस आईसीबीएम क्यों फायर करेगा, क्या कारण है। देखिए, uh, it is always any weapon platform that is used is specific to the weapons.
और एक तो बात है, क्यों करेगा
अगर आप रूम के अंदर जा रहे हैं, रूम एंट्री कर रहे हैं, एक खास वेपन आप लेकर जाते हैं। अगर आप ओपन में फायर कर रहे हैं, लॉन्ग रेंज पे फायर कर रहे हैं, आपको स्नाइपर राइफल चाहिए। हर चीज के लिए अलग-अलग हथियार है। और ballistic missile जो है, चाहे वो इंटरकॉन्टिनेंटल ballistic missile हो, these are specific to use weapons.
मुझे कंफ्यूजन था। आज सवेरे पुतिन साहब ने वो कंफ्यूजन दूर कर दिया। उन्होंने बोला कि आईसीबीएम तो थी नहीं, हमने आईसीबीएम फायर नहीं करी। ये क्या कंफ्यूजन हुआ? रूस क्या करना चाहता है, अमेरिका के नेक्स्ट स्टेप्स क्या हैं और जेलेंस्की इसके बारे में क्या समझता है? बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो है दोस्तों, आप एंड तक जरूर देखिएगा। अब इसके पहले कि मैं आईसीबीएम और IRBM intermediate range ballistic missile जो रूस ने फायर करी उसकी स्टोरी सुनाऊं, मैं आपको यह बताना चाहूंगा एक बार दोबारा कि इसका ट्रिगर क्या था। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों।
क्या था यार इसका trigger?
और सबसे पहले मैं ये चाहूंगा कि आप मेरा पहले का, दो दिन पहले का वीडियो देख लें, छोटा सा वीडियो, दो मिनट की क्लिप है। दोस्तों, रशिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो एयरक्राफ्ट बेस्ड भी हैं, उनके पास सबमरीन और शिप बेस्ड भी हैं, उनके पास लैंड बेस्ड भी हैं। ये जो है this is only regarding Russia's land based missiles. मैं सिर्फ लैंड बेस्ड मिसाइल्स की बात कर रहा हूं, क्योंकि अगर मैं आपको सी बेस्ड मिसाइल्स और एयर बेस्ड मिसाइल, वो फिर पूरी पीएचडी हो जाती है उसकी, क्योंकि Russia is the most heavily nuclear armed nation on earth. Russia के पास अमेरिका से ज्यादा मिसाइल्स हैं और हम सब के सब नहीं बता सकते, इट इज इम्पॉसिबल, लिस्ट बहुत लंबी है। रशिया के पास जितने वेपन्स हैं, जितने काइंड्स ऑफ वेपन्स हैं, that is very sophisticated and very staggering. तो हमने बोला सिर्फ साहब लैंड बेस्ड मिसाइल्स देखिए ये, और ये सारी की सारी न्यूक्लियर आर्म्ड भी नहीं है।
Russia is best country यार हमारे इंडिया के लिए।
लेकिन अगर आप इसको छोड़ दें, ये एस एस सी सेवन को, ठीक है, इनके पास कुछ तो हैं टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉरहेड के साथ, यानी कि छोटे-छोटे जो इमीडिएट टैक्टिकल बैटल स्पेस पे इंपैक्ट डाल सकें। पर अगर आप ये देखें साहब, ये इट सेज 2500 किलोमीटर्स, 300 kilometre, 500 kilometre, 11000 kilometre, 11,000 kilometres, right. S S twenty seven mod one, ये 11000 किलोमीटर की है। एस एस ट्वेंटी फाइव साहब, ये वाली S S twenty seven mod two, ये भी 11000 वाली है। ये एस एस नाइनटीन, ये देखिए साहब, 10,000 किलोमीटर्स। एस एस एटीन सोलह हजार किलोमीटर और एस एस एक्स थर्टी ये भी दस हजार किलोमीटर की है। और यहां पे साहब आप देखिए, ये पूरा का पूरा, अब ये एस एस एटीन सेटन, ये बड़ी मशहूर इनकी मिसाइल है, intercontinental ballistic missile, R S twenty eight Sarmat, ये सारी की सारी बड़ी आइकॉनिक वेपन सिस्टम्स हैं रशिया के, बहुत आइकॉनिक हैं। ये टोपोल, ये सिकल, ये वाली जो आईसीबीएम्स हैं इनकी, देखिए इन आईसीबीएम्स का सेटन का जो है ये देखिए 10 से लेकर 16,000 किलोमीटर का रेंज, ठीक है जी।
ओ भाई बहुत
सरमत का 10,000 किलोमीटर।
ओ my God,
ये दोस्तों ये, अ, Topol S S twenty five Sickle और Topol M S S twenty seven mod one ग्यारह हजार किलोमीटर।
ठीक है, अब ये देखिए, ये रशिया के सिर्फ लैंड बेस्ड मिसाइल सिस्टम्स हैं। रशिया अगर इनको फायर करता है, Russia can reach every part of the world. Russia America reach कर सकता है, यूरोप रीच कर सकता है, कोई ऐसी दुनिया में जगह नहीं है जहां पे रशियन मिसाइल्स रीच नहीं कर सकती। अमेरिका के पास in terms of numbers and in terms of nuclear capability, America के पास भी कुछ ऐसा नहीं है, चीन के पास भी कुछ ऐसा नहीं है। तो अगर कुछ ऐसा होता है, रशिया ये हथियार आराम से इस्तेमाल कर सकता है। इस क्लिप में मैंने ये बताया है कि रशिया के पास कौन-कौन से वेपन्स हैं और रशिया किस प्रकार से इस्तेमाल कर सकता है। अब ये देखिएगा खासतौर से ये बॉर्डर दिखाया है दोस्तों, अगर आप इसको देखेंगे इस एरिया को, this is the border right between Ukraine and Russia. और ठीक है, यहां पे कुछ एरियाज हैं जो ऑक्यूपाइड हैं, रशिया ने ऑक्यूपाई कर रखे हैं एरियाज, आप देख रहे हैं ना ये सब। अब इशू ये है कि ये दो वेपन्स हैं, ये एटकैम्स है और एक स्टॉर्म शैडो है। इसका तकरीबन 300 किलोमीटर का रेंज है, इसका तकरीबन 250 किलोमीटर का रेंज है। अब ये दोनों फायर करें रशिया के ऊपर, ठीक है जी, they have fired these weapons towards Russia, जहां पे ट्रूप का कॉन्सेंट्रेशन था, जहां पे रशियन ट्रूप्स का कॉन्सेंट्रेशन था, वहां पे फायर करा। अब रशिया ने बहुत पहले बोला था कि अगर आप ऐसा करोगे it will be construed as an act of war. हम ये समझेंगे कि वेस्टर्न नेशंस यानी कि स्पेसिफिकली नेटो हमारे ऊपर उन्होंने, अ, जिसको कहते हैं कि they have declared war on us and now we will respond accordingly. ये वेपन स्टॉर्म शैडो है, this is a UK based platform, और एटाकैम्स है ये तो यूएस ने दे रखा है। तो भाई ये यूएस का है और ये यूके का है। अब दोनों ने दे दिया। वेपन देने के बाद इन लोगों ने बोला तुम फायर मत करना जेलेंस्की, तुम अपने पास रखना बेटा, इसको चला मत देना। अब दोस्तों जो बाइडेन है ना, उसके कुर्सी त्यागने के दिन बहुत करीब है, मुश्किल से 2 महीने। अब he has to leave a legacy and he has to complicate matters for Trump. इसमें डोमेस्टिक अमेरिकन पॉलिटिक्स का बहुत बड़ा हाथ है। उन्होंने एक दिन one fine day they said go ahead, आप एटकैम्स यूज कर लो। रूस ने मना कर रखा था कि बॉस आपस की लड़ाई है, तुम ये सब मत करना, नहीं कर लो, कर दिया, 6 मार दिए उसने मिसाइल। ठीक है, यहां पे यूके जो कि पिछलग्गू है यूएस का, जो यूएस करता है वो उसका ग्लोबल ल्यूटेनेंट है, उसने बोला ठीक है तुम स्टॉर्म शैडो ठोक दो, तो 250 किलोमीटर की स्टॉर्म शैडो ठोक दी। ये हो गया। अब रूस ने की जवाबी कार्रवाई जो कि होनी थी, और जवाबी कार्रवाई से 2-3 और चीजें हो गई हैं दोस्तों। चलिए जवाबी कार्रवाई देखते हैं। दोस्तों पूरी की पूरी स्टोरी यह है कि ओरेशनिक नाम की एक मिसाइल फायर करी है पुतिन ने। पुतिन ये कहता है ओरेशनिक फायर करी। ओरेशनिक क्या है? वो नई मिसाइल है, उसके ऊपर उतना डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो ओरेशनिक है that is based on the same platform as R S twenty six Rubezh.
कैसे मिसाइल है भाई?
ये आर एस ट्वेंटी सिक्स रुबेज है, ये वाली मिसाइल, और इसी पे ओरेशनिक बेस्ड है, इसी मिसाइल पे, राइट।
ओ भाई कितना बड़ा मिसाइल है यार, वाकई बड़ा है।
अब ये है, आ, रोड मोबाइल है, यानी कि गाड़ी के ऊपर आप देख सकते हैं। मैं दो तीन खूबियाँ आपकी इस मिसाइल को बताता हूँ, फिर कैसे फायर हुई वो भी बताऊँगा। ये आप देख सकते हैं, ये कहीं भी आपने फायर करा, आप गाड़ी आगे ले गए। इससे काउंटर बॉम्बार्डमेंट से आप बच सकते हैं, आप दोबारा इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना आपने मिसाइल फायर करी, दुश्मन के रडार पे आई, दुश्मन यहीं पे गिराएगा आर्टिलरी का शेल या ballistic missile इसके ऊपर। ये सारे लोग गए फिर, थैंक यू टाटा। इसका पेलोड 800 किलो का है, न्यूक्लियर सिंगल वॉरहेड और M I R V M I R V यानी कि मल्टीपल वॉरहेड्स, यानी कि एक मिसाइल जाती है ऊपर और उसके अंदर से पाँच छह सात आठ जितने भी लगाए होंगे अलग अलग टारगेट्स को, यानी कि एक मिसाइल के अंदर कई missile, that is the meaning of M I R V.
हाँ यार गिरा थी
तो दोस्तों ये देख सकते हैं रेंज जो है ना इसका 2000 से लेकर 5800। This is an intermediate range ballistic missile and an ICBM also it can be used. So different you know in conditions, as I said missiles are mission specific. So when you use it as an ICBM, यानी कि साढ़े पांच हजार किलोमीटर से ज्यादा की रेंज, राइट।
ओह my God, बहुत सारा रेंज है यार।
अब ये इन्होंने यूज करी है, यानी कि जो मिसाइल यूज करी है इस प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है, it is like this missile, लेकिन नए मिसाइल का डेटा अवेलेबल नहीं है इतनी आसानी से। दोस्तों यहां से मिसाइल फायर हुई है, ये अस्त्रखान है, यहां से मिसाइल फायर हुई है सीधा और डेनिप्रो पे आके लगी है ये मिसाइल। अब आप समझ लीजिए यहां से, और इसका टोटल रेंज कवर करा है मिसाइल ने, टोटल डिस्टेंस।
आज के लिए इतना ही दोस्तों, आगे का पार्ट नेक्स्ट टाइम मैं लाऊँगा। बहुत लंबा हो जाता है वीडियो यार, इसीलिए नहीं कर पा रहा हूँ इतना। नया चैनल है यार, सपोर्ट करना ज़रूर, ठीक है। और अच्छा लगा तो आप लोग को ज़रूर जाके डिस्क्रिप्शन में फुल वीडियो देख लेना।